अब हम बात कर लेते हैं, अब हम बात कर लेते हैं हिंदू की, ठीक है। हिंदू में काफी सारी न्यूज आज आई हुई थी, तो हम जो है सबसे पहले यहाँ देखेंगे India in talks with Russia to import wheat. आप सभी को पता है, कल ही मैंने बताया था कि हमारे यहाँ पर महंगाई पंद्रह महीने से ज्यादा हो गई, यानी पंद्रह, पिछले पंद्रह महीनों में इतनी महंगाई नहीं देखने को मिली है जो अभी देखने को मिली है, यानी महंगाई जो है वो आसमान छू रही है। और महंगाई बढ़ने का मैंने आपको सबसे बड़ा रीजन भी बताया था, सबसे बड़ा कारण है खाना। खाने की चीज़ों में महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ी है, वेजिटेबल्स हो गए, सब्जियां हो गई, खाना हो गया, ठीक है, उनमें महंगाई सबसे ज़्यादा बढ़ी है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो महंगाई है वो बढ़ गई है जी, है ना। तो उस ओवरऑल महंगाई को कम करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए इकोनॉमी का एक सिंपल सा रूल होता है, जब हम इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं उसका एक सिंपल सा रूल होता है। रूल ये कहता है कि जी अगर मान लो सप्लाई जो है, सप्लाई जो है किसी भी चीज़ की, सप्लाई जो है किसी भी चीज़ की वो कम हो जाती है, है ना, तो डेफिनेटली महंगाई जो है वो बढ़ जाती है। तो एक तो ये तरीका होता है जिससे महंगाई बढ़ जाती है। दूसरा तरीका जो होता है, हम एक नेक्स्ट पेज पर लिखते हैं, तो महंगाई बढ़ने के दो बेसिकली कारण होते हैं। जब सप्लाई किसी भी चीज़ की कम हो जाती है तो महंगाई बढ़ जाती है, या फिर डिमांड किसी चीज़ की बढ़ जाती है तो भी महंगाई बढ़ जाती है। डिमांड कैसे, मतलब एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताती हूँ कि एक मिठाई होती है ना, कोई भी मिठाई है जो दो सौ रुपये किलो है, मान लो दो सौ रुपये किलो है, और वही मिठाई जब दिवाली आती है तो वही मिठाई, सेम मिठाई आपको तीन सौ चार सौ रुपए किलो, मतलब किलो में जो है मिलेगी, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उस मिठाई की, मिठाई में ब, मिठाई नहीं बदली है, मिठाई का टेस्ट ज़्यादा, मतलब मिठाई ज़्यादा टेस्टी नहीं हो गई है, नहीं, डिमांड बढ़ गई है। तो डिमांड बढ़ने से महंगाई बढ़ गई है। तो एक तो महंगाई की वजह से होता है, दूसरा सप्लाई की वजह से होता है। यानी जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बारिश हुई बहुत सारे अलग अलग इलाकों में, जैसे दिल्ली में बाढ़ आ गई थी, पंजाब वाले एरियाज में बाढ़ आ गई थी, जिसकी वजह से जो राइस था, जो चावल था हमारा, उस पर बहुत ही बुरा असर पड़ा है। इसीलिए हमने चावल को बेचना भी बंद कर दिया है, ठीक है, क्योंकि हमारे खुद के लोगों की पहले डिमांड पूरी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर सप्लाई कम हो जाती है किसी भी चीज़ की, जैसे अगर हम सप्लाई कम हो जाएगी तो भी महंगाई बढ़ जाएगी, क्योंकि हम सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। सो ये एक चीज है, क्योंकि डिमांड तो उतनी रहेगी, है ना, डिमांड तो उतनी रहेगी, सप्लाई नहीं आ रही पीछे से। तो जितनी भी सप्लाई है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जब आप क्या करने जाते हो, फॉर एग्जाम्पल जब आप पेपर लिखने जाते हो, मान लो जहां आप एग्जाम सेंटर पर गए हो, एग्जाम सेंटर के बाहर एक ही दुकान है और कोविड का टाइम चल रहा है और आपके पास ना मास्क नहीं है, है ना। अब मास्क हो सकता है आपको दो दो तीन तीन रुपए में भी मिल जाए, बट आ, उस आप सभी को पता है कि उस वो छोटी सी कोई दुकान है जिसपे दस ही मास्क हैं, यानी सप्लाई उसकी कम है, ठीक है। अब वो उन दस मास्क को, अब उसको पता है बच्चे तो सौ हैं, उस दस मास्क को महंगे उस पर बेचेगा, महंगे प्राइस पे बेचेगा, बेचेगा या नहीं बेचेगा, क्योंकि सप्लाई यहाँ पर कम है और डिमांड यहाँ पर बढ़ी हुई है।
ठीक है, तो महंगाई ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। तो ये इकोनॉमी का डिमांड एंड सप्लाई का एक छोटा सा सिंपल सा रूल होता है जिसकी वजह से महंगाई बढ़ती और घटती रहती है। अब क्योंकि मैंने बोला कि यहाँ पर फूड की वजह से सबसे ज्यादा जो महंगाई है, खाने की वजह से पूरी ओवरऑल महंगाई बढ़ गई है, तो हमने सोचा है कि वीट जिसकी सप्लाई जो है बहुत कम हो रही है, ठीक है, यहाँ पर जो एग्जाम्पल है, जो एग्जाम्पल है न्यूज में वो है वीट का, ठीक है, हम न्यूज पर ही चलते हैं फिर आगे देखेंगे। यहाँ पर जो एग्जाम्पल है वो है जी वीट का, वो है जी गेहूं का, ठीक है। तो गेहूं यहाँ पर जो है सबसे आप बोल सकते हो गेहूं जो है यहाँ पर क्या हो गया है, गेहूं यहाँ पर उसकी सप्लाई कम हो गई है जिसकी वजह से महंगा हो गया है। तो उस पूरी महंगाई को, ओवरऑल महंगाई को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, हम बाहर से मंगवा रहे हैं ताकि सप्लाई हमारी ठीक रहे और हमारी महंगाई जो पहले से ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है वो ना बढ़े, ठीक है। तो यहाँ पर सप्लाई इंक्रीज करनी है हमने जिससे हमारी इन्फ्लेशन कम हो सके। I hope ये आपको रिलेशन समझ आ गया होगा कि जी सप्लाई और इन्फ्लेशन के बीच में, यानी सप्लाई और महंगाई के बीच में क्या रिश्ता है, क्या रिलेशन है, राइट right, चलिए अब हम आगे देखते हैं। ये जो wheat import है रशिया से will allow India to intervene. अच्छा, ये हमने देख लिया कि ये जो वीट wheat import है, इंपोर्ट का मतलब हम जो खरीद रहे हैं, तो हम रशिया से खरीदने का सोच रहे हैं जिससे हम अपनी ओवरऑल जो महंगाई है फूड की उसको कम लाने का सोच रहे हैं, ठीक है। And this is one of the reason, या फिर आप बोल सकते हो India जो है, India ने यहाँ पर आ, अच्छा 2017 में हमने जो है यहाँ पर इंपोर्ट किया था एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ वीट, जब हमने प्राइवेट ट्रेडर्स, यहाँ पर आप बोल सकते हो when private traders ने शिप किया था 5.3 मिलियन मेट्रिक टन्स। चलिए ये तो पुराना डेटा है, बट अभी भी हम जो है अपनी महंगाई कम करने के लिए सप्लाई साइड मेजर ले रहे हैं। ये आपने देखा ना, दो मेजर्स हैं, मतलब जब दो कारणों की वजह से महंगाई बढ़ रही है तो वो सॉल्व भी तो दो ही कारणों से होगी ना, है ना। तो हम सप्लाई साइड पर काम कर रहे हैं, सप्लाई साइड मेजर्स यानी इस वाली साइड पर हम काम कर रहे हैं ताकि हमारी महंगाई कम हो सके, ठीक है। सो हम अलग अलग चीजों पर, जैसे फ्यूल हो गया, सीरियल्स हो गया, ठीक है, पल्सेस हो गया, दालें वगैरह हो गई, इनको कम करने की कोशिश कर रहे हैं, इनका प्राइस कम करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। कल मैंने आप सभी को हेडलाइन और कोर इन्फ्लेशन का कॉन्सेप्ट समझाया था, जहां पर मैंने बताया था हेडलाइन इन्फ्लेशन में हम फ्यूल और क्या, फ्यूल और तेल और फूड, ठीक है, खाना और फ्यूल जो है वो ऐड करते हैं, तो हेडलाइन इन्फ्लेशन आपको हमेशा बहुत ज्यादा मिलेगा, ठीक है। चलिए, सो India में जो होलसेल वीट का प्राइस है वो 10% बढ़ गया है पिछले दो महीनों में, जो कि ये काफी ज्यादा जो है बढ़ोतरी है। लास्ट ईयर India ने बैन कर दिया था वीट का एक्सपोर्ट क्योंकि आउटपुट हमारे यहाँ पर कम था और इस साल क्रॉप, इस साल जो वीट है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं to be at least ten percent lower than the government estimate. तो डेफिनेटली यहाँ पर बोला ये जा रहा है कि जी हम जो है जितना सरकार उम्मीद लगा रही है ना कि हमारे यहाँ पर वीट का उत्पाद होगा उससे दस परसेंट ना कम होने वाला है, तो हमारे यहाँ पर भी एक तो कम हो रहा है और जो है बाहर से भी अगर हम नहीं लेंगे तो वही फिर सप्लाई साइड में दिक्कत आएगी और महंगाई बढ़ेगी ही बढ़ेगी, है ना। इसीलिए हम जो है।